हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त विजय और आज के इस ट्रेनिंग वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी सकुशल होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, ये एग्जाम का दौर चल रहा है और इसी महीने आने वाले दिनों में अलग अलग ग्रामीण बैंकों के promotion exam होने वाले हैं। तो इसी कड़ी में ये वीडियो लेकर आए हूँ। इसमें हम चर्चा करेंगे जो प्रायोरिटी सेक्टर टारगेट है वो रीजनल रूरल बैंक्स के लिए क्या है, क्योंकि इसमें सवाल आ रहे हैं और एक से दो सवाल भी आ जा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे रीजनल रूरल बैंक के लिए जो प्रायोरिटी सेक्टर टारगेट हैं वो कैसे हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट जो है वो डोमेस्टिक बैंकों के लिए, कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए और 20 और 20 से अधिक जो फॉरेन बैंक ब्रांचेस चलाते हैं उनके लिए अलग प्रायोरिटी सेक्टर के टारगेट हैं। फिर 20 से कम जो फॉरेन की ब्रांच की शाखा है उनके लिए अलग है। फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए जो टारगेट है उनके लिए भी अलग है और रीजनल रूरल बैंक के लिए जो टारगेट है वो भी अलग कैटेगराइज किए गए हैं। जो डोमेस्टिक कॉमर्शियल बैंक्स हैं और जो स्मॉल फाइनेंस बैंक्स हैं उनके लिए प्रायोरिटी सेक्टर की चर्चा हम लोग कर चुके हैं। तो आज इस वीडियो में हम करेंगे रीजनल रूरल बैंक के लिए प्रायोरिटी सेक्टर के टारगेट। सबसे पहले जानते हैं कि जो टोटल प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट है रीजनल रूरल बैंक के लिए है। यहाँ पर फर्क ये है, जब कमर्शियल बैंकों को टारगेट दिए जाते हैं तो वहाँ एएनबीसी का दिया जाता है, एडजस्टेड नेट बैंक क्रेडिट, या सीईओबीई का, इसमें credit equivalent to off balance sheet exposure whichever is higher. लेकिन रीजनल रूरल बैंक का जब भी टारगेट यहाँ पर बात होगी वहाँ पर होगी आउटस्टैंडिंग पर, एडवांसेस आउटस्टैंडिंग पर, टोटल एडवांसेस पर चर्चा होगी। तो सबसे पहला जो ज़्यादातर सवाल पूछता है वो रीजनल रूरल बैंक के लिए वो है टोटल प्रायोरिटी सेक्टर टारगेट कितना है, तो वो है 75% ऑफ टोटल आउटस्टैंडिंग या 75% ऑफ टोटल एडवांसेस। अब अगला जो है वो तो target for agriculture advances. Agriculture advances priority sector lending में कितना होगा, वो है 18% ऑफ टोटल एडवांसेस। यहाँ पर सारी चीज़ें टोटल आउटस्टैंडिंग पे होगी, टोटल एडवांसेस पे होंगी। तो एग्रीकल्चर में 18% और small and marginal farmer, small जिनका दो हेक्टेयर तक ज़मीन हो, मार्जिनल जिनका एक हेक्टेयर तक ज़मीन हो, ऐसे जो फार्मर हैं उनके लिए जो टारगेट दिया गया है eight percent of total advances पे। अब माइक्रो इंटरप्राइजेस, जो माइक्रो इंटरप्राइजेस हैं उनके लिए जो टारगेट दिया गया है, अब माइक्रो इंटरप्राइजेस क्या है जानने के लिए देखिए, जिनका जो इन्वेस्टमेंट है एक करोड़ है और टर्नओवर जो है वो पाँच करोड़ है, वो माइक्रो इंटरप्राइजेस कहलाएंगे। तो ऐसे इंटरप्राइजेस के लिए जो टारगेट दिया गया है seven point five percent of total advances. और एक जो ज़्यादातर सवाल पूछता है वीकर सेक्शन में, आरआरबी के में वीकर सेक्शन का टारगेट कितना है, तो वीकर सेक्शन का टारगेट है 15% ऑफ टोटल एडवांसेस। या 15% of total advances weaker section का है। तो ये महत्वपूर्ण टारगेट्स हैं जो रीजनल रूरल बैंक के लिए प्रायोरिटी सेक्टर के टारगेट तय किए गए हैं। तो इसमें मुख्य ज़्यादातर जो सवाल पूछे जाते हैं वो तीन हैं। वो पहला है total priority sector target RRB के लिए, तो 75% ऑफ टोटल आउटस्टैंडिंग। फिर पूछते हैं वीकर सेक्शन का, तो 15% ऑफ टोटल आउटस्टैंडिंग। और एक पूछते हैं एग्रीकल्चर का, 18% ऑफ टोटल आउटस्टैंडिंग। जी हाँ, ये महत्वपूर्ण था। ये छोटे से वीडियो के माध्यम से आपको ये समझ में आ गया होगा कि आरआरबी के लिए टारगेट क्या रखे गए हैं और किन बिंदुओं पर हमको ध्यान देने की ज़रूरत है।
तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जी हाँ दोस्तों, अभी पिछले 9 अगस्त को जो छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक के एग्ज़ाम हुए थे, उनके सारे प्रश्नों को मैं अपलोड कर दिया हूँ। आपके लॉगिन सेक्शन में आप जाके देख सकते हैं और उनसे आप अनुभव लेके अपने आगे आने वाले तैयारी को पुख्ता कर सकते हैं कि कैसे सवाल यहाँ आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोग के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। मैं उन सभी कमेंट्स को बड़े अच्छे तरीके से पढ़ता हूँ और उनकी गंभीरता को समझते हुए आपके सुझाव अनुसार भी कार्य करने की कोशिश करता हूँ। इस वीडियो में मेरा एक सुझाव है कि मैं शाम को आज ही क्यू एन ए लेके आऊँगा, क्वेश्चन एंड आंसर का जो सेशन है वो लेके आऊँगा। तो आपके मन में अगर कोई डाउट है या कोई प्रश्न है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कर दीजिए, तो मैं कोशिश करूंगा कि अधिक से अधिक सवालों के जवाब लूँगा और कम से कम 50 जो है प्रश्नों के जवाब जो है वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो आपसे एक प्रार्थना है कि अगर सवाल जो है Banking promotion exam और इंटरव्यू से रिलेटेड हो तो अच्छा है, और कोई डाउट है जिसमें आप चाहते हैं तो वो सवाल आप लिख दीजिए, तो उस सवालों के जवाब मैं एक वीडियो के माध्यम से दे दूंगा। तो 50 लोगों के सवाल जो है मैं लेना चाहता हूं। अब मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि कम से कम 50 साथी तो comment करके अपने सवाल छोड़ सकते हैं। उन सवालों के जवाब मैं लेकर एक वीडियो के माध्यम से आपके बीच आ जाऊंगा। तो आशा करता हूं कि आप सभी अपने सवाल यहां लिखेंगे और आपके जवाब जो मैं अच्छे तरीके से प्रस्तुत करने का कोशिश करूंगा। मेरे साथ बने रहने के लिए और आज सहयोग करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जी हाँ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल में नए आए हैं तो subscribe कर लीजिए। सभी के सकुशलता और सफलता की कामना करते हुए आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात होगी क्वेश्चन आंसर सेशन में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद, नमस्कार, थैंक यू सो मच।